तो गाईज आज हम आपको लेकर चलते हैं रन्थमबोर स्कूल ओफ आर्ट्स तो आप वीडियो में अंतर तक बने रहे हैं और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे स्टार्ट करते हैं आज का ब्लोग तो ये है विलेज उमन क्राप्ट स्वाई मादूपू सबी चीज़ देखने को मिलेगी तो हम चलते हैं रन्थमबोर स्कूल ओफ आर्ट्स के अंदर और आपको दिखाते हैं यहाँ पर कितनी सांदार सांदार कलाकरतियां की गई है तो गाईज ये जो सामने आप देख रहे हैं ये सबी चीज़े वस्तरों पर या केनवास पर य सारी कलाकरतियां की गई हैं ड्रॉइंग्स इसक्रेच सबी चीज़े आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी वो जो टाइगर के यांके देखने को मिल रही है वो तो अलगी नेस्ट लेवल यार घजब तो गाइज यहाँ पर देखिए आपको दिखाते हैं पक्षियों के भी स्क्रेच और ड्रॉइंग यहाँ पर है जो कई कलाकरों ने की है आप देख सकते हैं कितनी सांदार सांदार यहाँ पर ड्रॉइंग बनाई गई है और अगर आपको यहाँ लग रहा है कि कहीं से पिर जादतर के नुवास पर उबारी गई है ये वाला शेर देखो कितना गुस्षे में लग रहा है बाई तो गाइस ये पूरा एक तरह से ड्रॉइंग से ही भरा हुआ है आप देख सकते हैं ये जो ड्रॉइंग की गई है वो एक नेश्ट लेवल है जो आपको हमारे द्वारा दिखाएगे ब्लोग में देखने को मिल रही है तो गाइस वीडियो को लाइक कर दें और देखते रहें शांदार शांदार नजा रहें इस ड्रॉइंग रूम के और अगर गाइस आप लोगों ने विलेज उमन क्राप्ट्स जो महिलाओं द्वारा हातों से बनाए गई चीजे हैं वो अगर आपने ब्लोग नहीं देखा है तो हम लिंक डिस्क्रेप्शन बोक्स में आपको प्रवाइड करा देंगे आप देख सकते हैं वहाँ जाकर तो गाइस जो ये बनाया गया है इसकी आँखे देखे आप एकदम ओरिजनल लग रही है देखो ये जो आप देख रहे हैं ये यहां की सबसे शांदार कला करती थी तो गाइस यह यहां का हस्त सिल्फ ग्राम आपको कैसा लगा यहां की प्रेंटिंग बिल्कुल हातों से बनाई जा रही है और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक जरू कर दे तो गाइस लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब थैंक्स वर वाचिंग बबाई